सबसे पहले तो इक बात बताओ जरूरी है क्या अरे जरूरी है क्या मैंने का हाँ अगर आपकी कोई सबसेटरी है कोई एसे जेवी है तो आपको cfs बनाना पड़ेगा यानी it is compulsory कौन बोला कौन बोला 129 सबसेक्शन 3 अरे सर कैसे बनाएंगे इसका audit कैसे कराएंगे मैंने का वैसे ही जैसा अपना खुद का करते हो जैसे आप अपने सेपरेट अगर किसी कंपनी के पास exemption है कि cfs बनाने की नीड नहीं है तो वो क्या करेगी वो schedule 3 के disclosure दे तो काम चल जाएगा और ऐसी exemption आ जाती है अगर आप कोई intermediary subsidiary हो अगर आप कोई intermediary subsidiary हो जैसे कि यह वाला केस हमारे पास कौन गौन है ultimate holding फिर उसके बाद intermediary holding फिर इसके नीचे कोई intermediary subsidiary हो लास्ट में एक और subsidiary तो एक बात बताओ क्या इसको यह cfs बनाने की जरूवत है हां क्योंकि इसके पास यह subsidiary है तो इसको cfs बनाने की जरूवत है बड़ मैंने का तीन cases है तीन cases है अगर यह तीनों conditions पूरी हो जाए तो हम इसको exemption दे देंगे पहली चीज़ हमारा इसमें 60% शेर यह जो कंपनी है यह पेरेंट कंपनी है ठीक है यह जो पेरेंट कंपनी है इसका subsidiary में किता शेर है 60% यह जो NCI है ना NCI का share किता है सर 40% that is the other member तो जो other members है हमने उनको inform कर दिया और उनको कोई objection नहीं उनको कोई आपत्ती नहीं कि अगर हम इसमें नहीं भी बनाए तो भी काम चलेगा ठीक है सर प्लस it is not listed ना कल listed होने वाले नाइधर it is listed right now नाइधर it is in the process of listing and last point is जो उपर वाल building company यह लोग अपनी क्या बना रहे हैं यह लोग अपनी cfs बना के चल रहे हैं यह उपर वाले cfs बनाते हैं as per the accounting standard और register के साथ फाइल करते हैं तो अगर इन में से कोई भी condition नहीं सारी condition अगर सारी conditions पूरी होंगी तो ही आप कहोगे कि हमें cfs बनाने की जरूरत नहीं so conditions are very simple it is the holy or partially on subsidies and जो बाकी members हैं बाकी members हैं उनको हमने बता दिया that is the nci उनको हमने बताया उनको कोई आपती नहीं है in writing बताया proof of delivery भी है they don't have any objection to the same second it is neither listed not in the process of listing and third जो उपर वाले हैं that is the holding और ultimate holding वो लोग अपने cfs बना के रोसी के साथ फाहिल करते हैं इसी तरह अगर कोई investment entity है जै कि नियत क्या है क्या यह entities में जो shares में पैसा लगाती है वो अपने पन के लिए लगाती है यह दूसरों के लिए लगाती है सर दूसरों के लिए लगाती है हम जैसे mutual fund holders के लिए पैसा लगाती है तो ultimately इसका पैसे लगाने का motive subsidiary पालना नहीं है पैसे कमाना है पैसे कमाना है investment से पैसे कमाने that is इसको consolidation की ज़रूरत नहीं है तो यह कहता है investment entity कौन है जो आप से पैसे लेती है कि हम आगे different different shares में पैसे लगाएंगे क्यों लगा रही है ताकि shares की value बड़े share से dividend है that means returns from capital appreciation investment income और both and third point is यह अपनी shares को कैसे value करती है fair value basis पे fair value through PNL तो इन तीन conditions के पूरे होते ही है investment entity है और इसको cfs बनाने की ज़रूरत नहीं है बट सर अगर investment entity के उपर कोई holding company है तो इसको cfs बनाने पड़ेंगे unless यह holding company भी कोई investment entity है अब सर इसके बाद हमने example discuss किया था इसको बस आप read करके चलेंगे और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है then comes the topic of responsibility of parent अब मैंने का parent की जो management है उसका काम है cfs बनाना cfs मतलब एक parent होगा कुछ subsidiary होगी कुछ associate होगा कोई joint venture होगा इन सब को मिलाके cfs बनेगा तो इन सब को मिलाने के लिए पता भी तो होना चाहिए मिलाना क्या है ingredients क्या है तो मैंने का सबसे पहले components को identify करो तुम मेरा component तुम मेरी component identify किया और उनको बोला हमको अपनी financial information दो obtain accurate and complete financial information component मिल गए उनकी information मिल गई हम है तो क्या सबको मिला दे मैंने का नहीं मिलाने से पहले adjustment करनी पड़ेगी सर कौन सी adjustment consolidation adjustment consolidation adjustment दो तरीके की होती है क्या क्यों होती है एक तो जो component हो सकता accounting standard वाला हो हमें इंडेस वाले तो accounting standard से इंडेस पे लाओ gap adjustment करो दूसरा क्या करना है मैंने का harmonium बजान है यानि harmonization of accounting policy उसकी accounting policy अलग है हमारी अलग है harmonize करो तभी मिला पाओगे तो मैंने का दोनो consolidation adjustments कर लेना harmonization of accounting policy और gap adjustment come on harmonization of accounting policy and gap adjustment जब आपने adjustments कर ले आपका काम खतम अब सर दो पॉइंट्स आप भूल जाओगे क्योंकि इन इंडेस को भी आप कमीश से पढ़ते तो हो नहीं सर ये कौन से दो इंडेस है 108 और 24 तो इनको ध्यान रखना related parties का disclosure proper होना चाहिए segment reporting proper होनी चाहिए अब आत insurance लेंगे satisfy होंगे कि financial statements accounting standards के साथ से बने एक बार ये satisfaction मिलके तो opinion दे देंगे कि वो true and fairview देते हैं फिर 143 1 में inquiry करेंगे 143 की reporting करेंगे come on 143 1 में inquiry करेंगे 33 की reporting करेंगे and last में बड़ा ही अजीब point ये satisfy करेंगे कि भई हां इनको नीड थी इनको नीड थी parent को नीड थी cfs बन charity materiality क्या है यह materiality materiality क्या है क्या है सर materiality तो 320 में निकालते है ना यह cfs में डाला topic काम का topic है ध्यान से यहां पर दो materiality निकलेगी जैसे एक तलाब में कैसी मचली होती है बड़ी मचली होती है छोटी मचली होती है यहां भी दो materiality निकालेंगे बड़ी materiality एक छोटी materiality आप बात करो सर हाँ यह जो बड़ी materiality है ना यह पूरे consolidated financial statements की materiality इसका नाम रखा group materiality क्योंकि बड़ी materiality दो काम करेगी सर क्या एक तो जो आपके consolidated financial statements की adjustments है नो जो भी हम पढ़ते है पर्मानेट एड़्जस्मेंट current period adjustments येस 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 उनको audit करने में काम आएगी यह बात समझा ही ना सर दूसरी चीज़ हर component material नहीं होता हर subsidiary material नहीं होती तो ये identify करने के लिए कि कौन से components material है किनका हमें ध्यान रखके चलना है as a auditor उसमें help करेगी तो दोनों काम क्या क्यों होगा एक तो consolidation adjustments audit करने में दूसरा material components identify करने में अब जब कोई component material है तो उसका audit होना चीए तब इससे नहीं होना चीए सरहोना चीए तो उसका जो auditor है component का जो auditor है उसको आप उसकी individual materiality बताओगे उसके individual components की materiality बताओगे इसको कहते चोटी materiality तो बड़ी materiality से ये पता चला कौन सा component material है अब जो material component है उसकी अलग materiality निकलेगी based on its own financial statement जिसको बोलते है चोटी materiality अब आप component की auditor को communicate करोगे और phone रखने से पहले check कर लेना phone रखने से पहले check कर लेना क्या वो independent है code of ethics से comply करता है या नहीं you got the point or not yes sir तो materiality वाले point बड़े simple है बड़ी materiality छोटी materiality बड़ी materiality group materiality जिसका काम क्या है consolidation adjustments को audit करना दूसरा यह identify करना कौन से component के financial statements material है अब जिसके material है उसके component की auditor को call करके उसकी खुद की materiality बताओ एंड साथ ही साथ confirmation लेलो तो independent है ना पूच लेंगे से अब सरही बाह बताओ क्या बताओ अगर component के financial statements में कोई modification हो रही है component के auditor ने कोई modification करी तो क्या हम हम भी अपनी report को modify करें मैंने का नहीं हम अपनी report को modify नहीं करेंगे सर क्यों क्यों नहीं करेंगे मैंने का बात समझना हो सकता है जो component के लिए material हो हो सकता है जो component के लिए material हो वो हमारे पूरे consolidation के लिए material नहीं जो component के लिए material है आप उस materiality को ignore भी कर सकते हो you need to consider your consolidated financial statement की materiality when considering such modification हम सर एक बाह बता हो क्या as a auditor मुझे audit plan करना पड़ेगा ना पड़े planning होती क्या है planning is nothing but the planning the nature, timing and extent of audit procedure मैंने का उससे पहले तुम पहले समझ तो लो सीधा जाके audit procedure कर डालोगे क्या नई सर पहले हम syllabus को समझेंगे फिर पढ़ाई करेंगे तो पहले हम group को समझते हैं उसकी accounting policy को समझते हैं let's understand the gap gap का क्या मतलब है group और उसकी accounting policy understand the group structure and group wide controls understand the group's accounting policy जब ये दोनों चीज़ समझ आजेंगी तो समझ आजेगा कितना काम लगेगा determine and program the nature timing and extent of audit procedure और सारा काम खुद नहीं करना subsidiaries के auditor है component के auditor है तो you can use the work of other auditor बट उसके लिए coordinate करना पड़ेगा क्या यहां तक सारे point clear है हाँ sir फिर आता topic about the completeness of component कैसे ensure करें सारी subsidiaries और associates आगे मैंने का तुमको tension नहीं लेनी management को लेनी है तो management से समझो management से समझो उनका क्या procedure of identifying the component क्या उनको इस बार पिछली बार के comparison में कोई नया component मिला या कोई पुराना component consolidation के भार चला गया अब आप अपने खुद के working papers देख सकते हो कि पिछली बार आपको कौन कौन से component मिले थे क्या ये तीनों point clear है हाँ सर अब कोई component बनता कैसे है कोई subsidiary बनती कैसे logical वाले points पर आ जाओ हम जब investment करते हैं very good joint venture करते है joint arrangement करते है या फिर कोई other arrangement करते है जिसमें वो हमारी associate बन जा है या फिर there could be a change in the shareholding तो ये सब चीज़े आप देखके चल सकते हो अब आती है permanent consolidation adjustment current period consolidation adjustment very very easy FR पड़ा है हाँ अच्छा FR में जो आप goodwill निकालते हो वो permanent है जो NCI निकालते हो वो भी permanent है plus आपकी NCI में जो changes होते हैं in the change in shareholding वो भी permanent है very good अब किसी entity में goodwill आई किसी में capital reserve तो क्या करूँ जो balance sheet का face है उस पर उनको आप net off कर सकते हो but notes to accounts में आपको उनको अलग-अलग दिखाना पड़ेगा अब आती है current period consolidation adjustment इसकी हमने pairing की थी सबसीडरी ने holding को loan दिये तो इसको क्या बोलते intra group indebtness group के अंदर-अंदर ही indebtness खेल रहे है और फिर parent ने इसको interest दिया तो उसको eliminate करेंगे तो यह कहता है intra group interest paid और received intra group indebtness दोनों related points हो गए हो गए sir अगला point क्या है इसने इसको asset भेजा किसने किसी ने भी किसी को भेजा होगा group में ठीक हमको क्या अगर किसी ने किसी को asset भेजा और उसपे कोई profit था तो वो profit तो unrealized है न actual में actual में profit realized थोड़ी हूँ है वो asset तो अभी भी group का part है तो अगर कोई unrealized profit है on the transfer of assets उसको आप eliminate करोगे जैसी eliminate करोगे defer tax निकल के आएगा तो defer tax को consider कर लेना and last point was the two adjustments that we discussed earlier harmonization of accounting policy and gap adjustment इसके अलावा यह दो points हमने और discuss किया थे इनको please please read करना इन पर हमने question भी discuss किया question bank में कि significant transaction जो होती है between the component की balance sheet date 31 December और 31 March जो हमारी CFS की date है उन significant transaction को भी consider करके चलना है अच्छा तर एक बाहर बताओ component के जो financial statement है और जो CFS है इसके बीच में date gap कितना हो सकता है तो यह कहता है अगर accounting standard की बात करो तो six months Indian accounting standards की बात करो तो three months three months से ज्यादा का gap नहीं हो सकता अब यह वाला point पर भी आई से income नहीं OCI other comprehensive income net assets दिखाया OCI दिखाया और क्या दिखाया PNL दिखाया plus उसका share दिखाओ to the consolidated figure that is the share of the consolidated net assets share of the consolidated PNL share of the consolidated OCI बस इपीसी बात द्याम रखनी है अब सर कुछ ऐसी information है जो SFS में तो आती है बट CFS में नहीं आती है बड़ी अजीव information है बड़ी अजीव information है अजीव औ गरीव information सर क्या है इस पर यह बात करते है कुछ bonus shares की पता नहीं क्यों करते बट करते कहते bonus shares करके कुछ होता है तो वो जो bonus shares आपने कैसे दिये किसका क्या सोर से आपने bonus shares दिये वह आपको SFS में बताने दूसरे जो पैसे लेके दिये उस पैसे का जो अपने कहां रख रखा है वह आप बताओगे तो अन्यूटिलाइज मनी वह आपने डिस्क्लोज करने कहां इन्वेस्ट कर रखा है तो शेर से पैसा लिया उसके बाद आप बोलो हमने इसको बाहर भेज दिया फॉरन में भेज द कॉस्ध इंशॉररिंट से जो ऑपने इंपोर्ड कर कर रिया यूज कया रखा है अब यह जो आपने इंपोर्ट करके यू orth क cheese आपनी प्रोडक्शन में वह बताओच कितना आप पने इंपोर्टिड यूज क्या इंड्य इन्व इंडिया वाला यूज क्या बड़ी अजीव-जी चीज़े पूझ रहे हैं पदा नहीं क्यों बड़ मजा आ रहे हैं इंको यह कहा रहा है जो इंडिया वाला माल है उसकी वेल्यू बताओ और उनका पर्सेंटेज बताओ सब जानना है इंको अगली चीज़ कह रहा है यह तो गुट्स की बात हुई है सर्विस के लिए भी पेर्मेंट की एक्सपेंडिचर मैंने कहा हां कह रहा है एक्सपेंडिचर बताओ इंद फॉरन करेंसी किसको लेके आज पॉइंट हो गए है तो पहले क्या करा है इक्विटी के दो पॉइंट डिसकस करें तीसरा हमने खर्चों की बात करी जो हमने फॉरन में किया है अब लास्ट पॉइंट सर बड़ा छोटा पॉइंट है तो उसका डिस्क्लोजर देख ले ना माइक्रो स्मॉल मेडियम नाम ही छोटा है माइक्रो स्मॉल मेडियम इंटरपाइज वाले जो डिस्क्लोजर होता है में से डेवलपमेंट है 2006 पिर यह रिटन रिप्रेजेंटेशन यह उनी चीजों को लेके जिसके लिए मैनेजमेंट ने क्या दी थी रिस्पॉंसिबिटी जो पेरेंट की रिस्पॉंसिबिटी थी उसी को लेके रिटन रिप्रेजेंटेशन आपने ले लिए अब सार्ड होता रिपोर्टिंग वाला पार्ट मैं इसको मानता हूँ सबसे इंपोर्टेंट और सबसे इजी तर ऐसा क्यों कुछ है ही नहीं किसका बैलेंट शीट का पी एनल का कैश फ्लो का खतम कहानी अब सर्फ पेरेंट का अडिटर अलग है सबसेडरी का अडिटर अलग है तो क्या मुझे यूज़ करना पड़ेगा वर्क अदर ओडिटर येस ऐसे 600 विल बी अप्ली के बड़ मैंने आपको क्या आता अगर चार बच्चे मिलके प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाते हैं तो क्या चारो का नाम आना चीए है हां चारो का नाम आना चीए सर चारो का नाम आना चीए तो इसी तरह आपको बताना पड़ेगा कितना काम सबसेडरी के ऑडिटर ने किया what is the magnitude of work which is done by the सबसेडरी को अडिटर सर कैसे बताओ कौन सा पैरा हेल्प करेगा अधर मेंटर पैरा ऐसे 706 बोलो मिर साथ अधर मेंटर पैरा ऐसे 706 अब सर मैं कैसे बताओ तो या तो अब एग्रिगेट अमाउंट बता दो कि इसने इतना काम किया या इसको इन percentage terms बदा दो सर परसेंटेज हो total assets, total revenue, cash flows, come on, total assets, total revenue, cash flows, जो भी assets, revenues और cash flows है उसके percentage terms में आप बता सकते हो अब आपका अगला सवाल तर ये जो assets हैं, ये जो revenues हैं, ये जो cash flows हैं, ये before consolidation adjustment या after, मैंने का before आपने इसमें before consolidation adjustment लेने हैं, आपने इसमें after नहीं लेना, ठीक है sir, and last point बड़ा simple था, अगर मैं इस तरह से दूसरों के काम को refer कर रहा हूं, क्या इसका मतलब ये है, as a auditor में अपनी report को qualify कर रहा हूं, क्या रहें, नहीं, ये qualification नहीं, it is just a indication, बोलो मिर सार, it is not a qualification, it is a indication of the divided responsibility between the parent का auditor and the subsidiary का auditor, अब सर एक बाप बताओ, मेरे जो component है न, मेरा जो component है, ये component इंडिया का नहीं है, US वाला है, ओ, US वाला है, हाँ, अब इंडिया में इंडियास चलता है, subsidiary, US gap के साब से बनी लिए, तो क्या करें, gap conversion, याद है, gap conversion करनी पड़ेगी, तो gap conversion के दो तरीके, क्या, ये जो US के financial statement है, इनका audit तो auditor ने already कर दिया, हाँ, तो इसी auditor को बोल, तुने audit तो कर दिया न, जरा convert करके दे दे, ठीक है, बोला, audit तो कर दिया, जरा convert करके दे, audit वाले बाबू, जरा convert करा, दो, तो हमने इसको बोला, convert करके दे, तो ये कहता है, यार, कैसे करू, मुझे तो indies आता ही नी, हैने का, देंगे ना, तेरको, हम तेरको इसकी guide देंगे, guide का नाम है, gap, group accounting manual, हम आपको group accounting manual देंगे, उससे आप US gap से indies में convert करके, दो न, तो कहता, ठीक ह है, अगर ये बोल दें, नहीं, नहीं, ठीक नहीं है, तो फिर हम जा करेंगे, हम management को बोलेंगे, हम entity को बोलेंगे, उसकी management को बोलेंगे, तुमी conversion करो, तुमी इसका conversion करो, और जो भी conversion होगी, उसको as auditor, आप चेक करके, चलोगे, तो यही दो बाते यहां लिखी भी है, कि अगर उसने game use नहीं किया, entity खुद conversion करेंगे, तो आप as auditor conversion adjustments देखोगे, तो अगर कोई component audit नहीं हुआ, तो अपनी report को modify कर दे, मैंने का भूल के भी मत करना, भूल के भी मत करना, you have to consider a possible modification, possible modification क्योंकि आपको evidence नहीं मिला, and आप consider करोगे materiality, इसको यह किस तरह से लिखते हैं, consider both the qualitative as well as the quantitative factors when determining the modification as per S705, तो यहां आपका 18 minutes 30 seconds में, पूरा का पूरा revision of audit of CFS complete होता है, I hope you enjoyed this class, I hope you enjoyed the revision, and बस मैं आपको एक छोटी सी बात और कहूंगा, फिर टाटा बाई बाई-बाई, push harder than yesterday, if you want a better tomorrow, कल जो मैनत की, अच्छा किया, good, करनी चाहिए, बस आज थोड़ी सी और extra करेंगे, आज थोड़ी सी और extra करेंगे, ताकि कल और बहतर हो सके, okay, so thanks a lot, thanks a lot everyone for attending today's session, I enjoyed, I hope you all enjoyed too, इसी तरह खुशी से मन लगा के पढ़ते रहो, क्योंकि खुशी से बढ़ेंगे, तब ही आगे बढ़ेंगे, make sure, जो भी questions थोड़े बहुत मैंने homework में दिये हैं, please आप उनको अच्छे से practice करके चल रहे हैं, and yes, कल मिलते हैं, कल की class में, तब तक के लिए हमेरा ही audit के, फिर मिलेगे, चलते चलते,